नमस्कार दोस्तों, Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विवेक कुमार। मेरे पास है यहाँ पर दो डिवाइस, एक है यहाँ पर सैमसंग का गैलेक्सी A34, दूसरा है यहाँ पर वीवो का V27। दोनों ही डिवाइस यहाँ पर हाल ही में लॉन्च किए गए हैं और हम देखेंगे आज यहाँ पर कौन सा डिवाइस आपके लिए रहेगा बेहतर। और सबसे पहले बात यहाँ पर कर लेते हैं लुकिंग की। तो ये नो डाउट लुकिंग में vivo V27 looking में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बाकी दोनों ही फ़ोन का जो बैक है वो डिफरेंट लुकिंग के साथ आपको मिलता है। यहाँ पर मैट फिनिश में आता है V27, वहीं A34 यहाँ पर ग्लॉसी मैट में आता है। हेज फिनिश इसको सैमसंग बोलती है यहाँ पर। और यहाँ पर देखते हैं फ्लैश लाइट काफ़ी अच्छी अट्रैक्ट लुक में यहाँ पर वीवो ने V27 पूरी सीरीज में दी हुई है। वहीं बात सैमसंग की करें यहाँ पर, तो यहाँ पर सैमसंग का सिग्नेचर डिज़ाइन आपको जो लेटेस्ट S23 series है उसका डिज़ाइन आपको A34 में मिलेगा। Triple camera setup with flash light आपको यहाँ पर मिल जाता है। दोनों ही फ़ोन में बैक साइड में आपको मिल जाएगी दोनों ही फ़ोन की ब्रांडिंग, यानी कि vivo V27 और वीवो की ब्रांडिंग है, और A34 पर सैमसंग की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। तो बैक साइड में नो डाउट यहाँ पर vivo V27 अच्छा है। बाकी आप कमेंट करके बताइए। फिजिकल डिज़ाइन की अगर बात करें यहाँ पर, तो थिकनेस में सबसे पहले vivo V27 7.4 mm की थिकनेस के साथ आता है, वहीं A34 आता है 8.2 mm की थिकनेस के साथ। साथ ही राइट साइड में दोनों फ़ोन में पावर और वॉल्यूम की आपको दोनों ही डिवाइस के देखने के लिए मिल जाते हैं। टॉप साइड की बात करें तो दोनों ही फ़ोन में सेकेंडरी माइक है यहाँ पर। A34 में टॉप साइड पर आपको सिम ट्रे भी मिल जाता है हाइब्रिड डुअल सिम के साथ में। साथ ही लेफ्ट साइड की अगर बात करते हैं यहाँ पर, तो लेफ्ट साइड से दोनों ही फ़ोन एकदम ब्लैंक हैं। दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं मिलेगा। बॉटम साइड की बात करें यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में चार्जिंग जैक, माइक और स्पीकर आपको मिल ही रहा है। साथ ही साथ vivo V27 में सिम ट्रे आपको बॉटम साइड में ही मिल जाता है। तो ओवरऑल लुकिंग के मामले में दोनों ही फ़ोन में केवल ये थोड़ा कैमरा सेटअप का डिफरेंस है। बाकी आप कमेंट करके बताइए आपको किस फ़ोन की लुकिंग यहाँ पर ज़्यादा बेहतर देखने के लिए लग रही है। और बात करते हैं दोनों ही डिवाइस के इंटरनल हार्डवेयर और UI features की, तो उसके लिए यहाँ पर कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन को बूट और देखते हैं इंटरनल हार्डवेयर क्या कहता है यहाँ पर दोनों ही डिवाइस का। तो दोस्तों दोनों ही डिवाइस हो चुके हैं यहाँ पर बूट, और सबसे पहले और सबसे बड़ा डिफरेंस ये है यहाँ पर vivo V27 में आपको कर्व डिस्प्ले मिल रही है, वहीं A34 में फ्लैट डिस्प्ले आपको यहाँ पर मिलेगी। साइज़ की अगर बात करें यहाँ पर, तो vivo V27 में साइज़ है 6.78 इंच का full HD+ AMOLED panel 120 Hz refresh rate के साथ में। वहीं A34 में आपको मिलता है 6.6 इंच का full HD+ super AMOLED panel 120 Hz के साथ में। तो यहाँ पर आपके लिए बेहतर है कि आप कर्व पसंद करते हैं या आपको फ्लैट पसंद है। दोनों ही फ़ोन की डिस्प्ले क्वालिटी सेम है, लेकिन एमोलेड और सुपर एमोलेड का फ़र्क है। Super AMOLED panel AMOLED panel से भी ज़्यादा अच्छा है, जो कि आपको A34 में यहाँ पर दिया हुआ है। बाकी पंचोल डिज़ाइन है यहाँ पर vivo V27 में, और A34 में आपको इन्फिनिटी you design मिलेगा, यानी कि नॉर्मल लैंग्वेज में आपका वाटर ड्रॉप नॉच आपको यहाँ पर A34 मिलेगा। और गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है दोनों ही डिवाइस में।
इसी के साथ साथ A34 के पास एक और एडवांटेज है, IP67 certified है, यानी कि आपको यहाँ पर डस्ट एंड वाटर रेसिस्टेंट का ऑप्शन भी A34 में मिल जाएगा, जो कि आपको vivo V27 में नहीं मिलेगा। बाकी क्विक पैनल की बात करें तो यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में काफ़ी सारे फीचर्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। Mobile data, hotspot, screen recording और साथ साथ यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन सैमसंग में आपको मिल जाता है। नियर बाई शेयर दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर दिया हुआ है। स्मार्ट व्यू का ऑप्शन दोनों ही डिवाइस में आपको मिल जाता है। सैमसंग में यहाँ पर क्विक शेयर का ऑप्शन मिलता है। ये सैमसंग का अपना ही अलग ही ऐप है, ये आपको अदर डिवाइस में देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसे रियलमी में रियलमी शेयर का ऑप्शन होता है, सेम उसी तरह से सैमसंग में आपको क्विक शेयर का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी बात करें दोनों ही फ़ोन के हार्डवेयर की, तो यह है दोनों ही फ़ोन का अबाउट फ़ोन सेक्शन। सबसे पहले UI 13 one touch OS आपको मिलता है vivo V27 में। सैमसंग में आपको मिलता है One UI 5.1। दोनों ही अपनी अपनी कंपनी के लेटेस्ट UI हैं। एंड्रॉयड 13 आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाता है, ये भी लेटेस्ट है। प्रोसेसर की अगर बात करें तो यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी A34 में आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1080 ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि 6 नैनोमीटर पर वर्क करता है। माली G68 MC4 आपको मिल जाता है यहाँ पर GPU। वहीं बात करें vivo V27 की, तो यहाँ पर आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 ऑक्टा कोर प्रोसेसर, ये वर्क करता है 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर। और यहाँ पर GPU है माली 610 MC4, माली 610 MC4 GPU आपको यहाँ पर मिल जाता है। बैटरी की अगर बात करें तो A34 में है 5000 mAh की बैटरी, वहीं vivo V27 में आपको 4600 mAh की बैटरी मिलेगी। यानी कि हर मामले में यहाँ पर एडवांटेज है सैमसंग के पास में। केवल प्रोसेसर हम देख सकते हैं थोड़ा सा डाउन है, लेकिन स्पीड टेस्ट में जो रिजल्ट आए थे उसमें देखा vivo V27 का जो प्रोसेसर है वो उतनी स्पीड नहीं दे रहा है जिस हिसाब से उसमें 4 नैनोमीटर टैग किया गया है। बाकी आप मेरे चैनल पर स्पीड टेस्ट देख सकते हैं इसका। तो ये है दोनों फ़ोन का हार्डवेयर। बात करते हैं अदर UI features की। तो वापस आ गए हम दोनों फ़ोन की सेटिंग्स में और बात करते हैं दोनों फ़ोन के UI features की। तो डिजिटल वेलबींग आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाता है। बाकी सेफ्टी इन इमरजेंसी और यहाँ पर अल्ट्रा गेम मोड आपको मिल जाता है V27 में। सैमसंग में भी गेम लॉन्चर आपको यहाँ पर दिया जाता है। एडवांस फीचर आप देखेंगे गेम लॉन्चर यहाँ पर अवेलेबल है। साथ ही साथ डुअल मैसेंजर यहाँ पर सैमसंग में आपको मिल जाता है देखने के लिए। शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी बात करें तो यहाँ पर देखिए कुछ मोशन एंड जेस्चर आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिल जाएंगे। और सैमसंग में आप देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ पर जेस्चर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। Double tap to turn on turn off screen और म्यूट, टर्न टू म्यूट। वहीं बात करें वीवो की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने के लिए यहाँ भी मिल जाते हैं।
और पर्सनली अगर बात करूँ तो फनटच OS जो आपको मिलता है वीवो में, वो मेरे को पर्सनली ज़्यादा ख़ास नहीं लगता है उसके UI features के मामले में। हालांकि वीवो के अपने फीचर्स अच्छे हैं, वो जो शॉर्ट कर देते हैं वहाँ पर ज़्यादा अच्छा लगता है। और बाकी दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर आपको मिल जाता है डिस्प्ले का ऑप्शन। और बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में dark mode, light mode, eye protection दोनों ही डिवाइस में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। ऑटो रोटेट का ऑप्शन दोनों ही डिवाइस में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। रिफ्रेश रेट की बात करें, देखिए यहाँ पर 60 और 120 हर्ट्ज़ का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। वहीं बात करें सैमसंग की तो यहाँ पर भी देख लेते हैं, तो हाई और स्टैंडर्ड यानी कि 60 और 120 हर्ट्ज़ का ऑप्शन यहाँ भी आपके लिए अवेलेबल है। आप जो ऑप्शन चाहें अप्लाई कर सकते हैं दोनों ही डिवाइस में। तो ये ऑप्शन है यहाँ पर, यानी कि दोनों ही फ़ोन में 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिल रहा है। और दोनों ही फ़ोन की डिस्प्ले में एक डिफरेंस और है, सैमसंग गैलेक्सी A34 की डिस्प्ले ज़्यादा ब्राइट है अगर हम कंपेयर करें vivo V27 से, तो आउटडोर विजुअलिटी आपको वहाँ पर ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी सैमसंग गैलेक्सी A34 में। बाकी दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक आपके लिए मिल जाएगा। दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर आपको मिल जाता है screen lock, under display fingerprint sensor आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिलता है। और बात करें इनके परफॉर्मेंस की, दोनों ही फ़ोन के फेस और फिंगरप्रिंट की, तो ऐड कर लेते हैं यहाँ पर अपना फेस और फिंगरप्रिंट, फिर देखते हैं परफॉर्मेंस किस फ़ोन की यहाँ पर ज़्यादा बेहतर देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर ऐड कर लिया हमने दोनों ही फ़ोन में फेस और फिंगरप्रिंट। और बारी आती है परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं किस फ़ोन का फिंगरप्रिंट ज़्यादा फास्ट परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर दिखा रहा है। देखिए मैंने टच किया और यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का जो फिंगरप्रिंट लॉक था, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी फास्ट यहाँ पर अनलॉक कर रहा है। कोई डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। काफ़ी ज़्यादा अच्छा और फास्ट परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर मिल जाता है दोनों ही फ़ोन के फेस और फिंगरप्रिंट लॉक में। बाकी नॉर्मली UI features आपको सभी डिवाइस में देखने के लिए मिल जाएंगे। तो अभी तक हमने देखा यहाँ पर डिज़ाइन दोनों ही फ़ोन का अपनी अपनी जगह ठीक था। डिस्प्ले में यहाँ पर डिफरेंस ये है, कर्व डिस्प्ले है vivo V27 के पास में, A34 में आपको फ्लैट डिस्प्ले मिलेगा। यही एक सबसे बड़ा डिफरेंस अभी तक यहाँ पर लगा है। बाकी और कोई ख़ास ऐसा डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। प्रोसेसर 4 नैनोमीटर है जो कि मैंने आपको बताया, लेकिन स्पीड के मामले में उतना फास्ट नहीं है वो जितना फास्ट होना चाहिए था। बाकी बात करते हैं अब दोनों ही फ़ोन के कैमरे की। तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। मेन कैमरे की बात करें तो vivo V27 में है 50 मेगापिक्सल का मेन, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। A34 में 48 मेगापिक्सल का मेन, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस। बात करें कैमरा फीचर्स की तो देखिए यहाँ पर ये है दोनों ही फ़ोन का अल्ट्रा वाइड मोड। आप देख सकते हैं 120 डिग्री कवर करेगा Vivo V27, Samsung Galaxy A34 यहाँ पर कवर करेगा 123, यानी कि 120 और 123 इतना डिफरेंस दोनों ही फ़ोन के आपको अल्ट्रा वाइड में मिलेगा। बाकी दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर आपको मिल जाता है फिल्टर्स, ब्यूटी मोड और यहाँ पर गूगल लेंस का ऑप्शन आपको दिया गया है Vivo V27 में। गूगल लेंस आपको सैमसंग में देखने के लिए नहीं मिलेगा। लाइव फोटो का ऑप्शन यहाँ पर एक नया सैमसंग में आपको देखने के लिए मिल जाता है। बाकी फ्लैश, HDR ये दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। अदर कैमरा फीचर्स की बात करें यहाँ पर तो दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट मोड देखने के लिए मिल जाता है और पोर्ट्रेट मोड में दोनों ही फ़ोन में आप बैकग्राउंड की ब्लरनेस को एडजस्ट कर पाएंगे। साथ ही सैमसंग में यहाँ पर आपको मिल जाता है स्क्रीन स्मूथनेस का ऑप्शन। वहीं Vivo V27 में यहाँ पर रीटच, फिल्टर्स और लाइट मोड आप देख सकते हैं। यहाँ पर सुपर मैक्रो का ऑप्शन भी आपको टॉप साइड पर देखने के लिए मिल रहा है। तो ये आपको मिल जाता है यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड पर। नाइट मोड यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में है, कोई डिफरेंस नहीं है। अब ये आ गया यहाँ पर video recording mode. Video recording की अगर बात करें यहाँ पर देखिए सैमसंग में आपको यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको ऑटो फ्रेमिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। ऐसा कोई ऑप्शन आपको Vivo V27 में देखने के लिए नहीं मिलेगा। अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में है। और बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो आप दोनों ही फ़ोन से यहाँ पर 4K तक का वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। लेकिन और देख सकते हैं यहाँ पर सुपर स्टडी का ऑप्शन दोनों ही डिवाइस में है आपको यहाँ पर, यानी कि ब्लर फ्री और शेक फ्री वीडियो आप दोनों ही डिवाइस से यहाँ पर रिकॉर्ड कर पाएंगे। आपको OIS normal मिलता है Vivo V27 में, सैमसंग में मिलता है सुपर स्टडी मोड। अब देखिए यहाँ पर वीडियो में कुछ ऑप्शन भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ब्यूटी मोड वगैरह, जो कि सैमसंग में यहाँ पर फिल्टर्स का ऑप्शन मिलेगा आपको। ब्यूटी मोड का ऑप्शन सैमसंग में यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। अदर कैमरा फीचर्स की बात करें, देखिए सैमसंग में दो फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पर, एक है बिक्सबी विजन, दूसरा है AR zone. ये फीचर्स ऐसे हैं आपको किसी भी कंपनी के किसी भी डिवाइस में देखने के लिए नहीं मिलेंगे। सैमसंग के केवल अच्छे डिवाइस ए सीरीज का जो ऊपरी रेंज है हमारा यहाँ पर अपर 20, उनमें ही देखने के लिए मिलेंगे। बाकी एक और ऑप्शन है सुपर स्लो मोशन, ये भी आपको सैमसंग में ही मिलेगा। स्लो मोशन, हाइपर लैप्स यानी कि time lapse, panorama, pro mode, night mode, document mode, ये सब फ़ोन में मिलेंगे आपको। अब यहाँ पर बात करते हैं सुपर स्लो मोशन और सिंगल टेक। ये ऑप्शन ऐसे हैं जो कि आपको सैमसंग के डिवाइस में ही मिलेंगे। सुपर स्लो मोशन हर एक अदर कंपनी के डिवाइस में आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर आपको मिलता है स्लो मोशन। तो कुछ एक एडवांटेज है यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी A34 के कैमरे के साथ में, जो आपको Vivo V27 में देखने के लिए नहीं मिलेंगी। बाकी फ्रंट कैमरे की बात करें तो वहाँ पर Vivo V27 का कैमरा है 50 मेगापिक्सल का f2.5 के साथ में। वहीं सैमसंग में आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा f2.2 के साथ में। तो फ्रंट कैमरा मेगापिक्सल के हिसाब से ज़्यादा है Vivo V27 का। बाकी कैमरा कंपैरिजन में हम देखेंगे किस फ़ोन का फ्रंट कैमरा ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट आपको देता है। तो ये थे दोनों ही फ़ोन के कैमरा फीचर्स। तो ओवरऑल अभी तक हमने बात करी दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन, डिस्प्ले, हार्डवेयर, कैमरा और UI features के बारे में। बहुत हद तक यहाँ पर डिस्प्ले में कह सकते हैं हम Vivo V27 curve display की वजह से थोड़ा सा आगे है। बाकी सैमसंग की हम बात करें तो यहाँ पर IP67 आपको मिल रहा है, डस्ट एंड वाटर रेसिस्टेंट का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। हार्डवेयर अच्छा है और UI features भी काफ़ी अच्छे हैं और कैमरा फीचर्स भी बहुत अच्छे हैं यहाँ पर।
बात करते हैं प्राइस की, तो A34 की बात करें 8 128 जिसका प्राइस है 30,999। वहीं Vivo V27 का प्राइस है 8 128 का 37,999। A34 8 256 में आपको मिलता है 32,999 का। वहीं Vivo V27 8 256 में आपको मिलता है 39,999 रुपये का। यानी कि लगभग लगभग 7,000 रुपये का डिफरेंस आपको दोनों ही डिवाइस में मिलेगा। और डिफरेंस केवल यहाँ पर डिज़ाइन और डिस्प्ले का है। बाकी आप कमेंट करके बताइए आप कौन सा डिवाइस लेना पसंद करेंगे। तो ये था हमारा सैमसंग A34 और Vivo V27 के बीच full Comparison. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.